मेरे प्यारे देश्वासियों आप सभी को क्रिश्मस की शुब कामना है हम इस वर्ष के अंतिम सप्ता में है 2022 बस आने ही वाला है आप सभी 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे है लेकिन उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमिद होने का पता चला है मैं आप सभी से आग्र करूंगा कि पैनिक नह करें हाँ सावधान रहे सतर्क रहे मास्ट उसका भरपूर उपयोग करें और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना इन बातों को हमें भूलना नहीं है आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्मविस्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है हमारी इनोवेटिव स्पिरिट भी बढ़ रही है आज देश के पास अठारा लाक आइसोलेशन बेट्स हैं पांच लाक आक्सीजन सपोर्टेड बेट्स हैं एक लाक चालिस हजार आइसीउ बेट्स हैं आइसीउ और नोन आइसीउ बेट्स को मिला दें तो नब्बे हजार बेट्स विशेस तोर पर बच्चों के लिए भी हैं आज देश में तीन हजार से जादा पी एसे ऑक्सीजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं चार लाक ऑक्सीजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तयार करने में सहायता की जा रही है उन्हें परियाब तो टेस्टिंग किड्स भी मोहिया कराई जा रही है साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाए का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हतियार है और दूसरा हतियार है वैक्शिनेशन हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुई है बहुत पहले वैक्शिन निर्मार पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्शिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेसिस, सप्लाई चेन, डिस्टिबुशन, ट्रेजिंग, आई टी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल सोला जनवरी से अपने नागरिकों को वैक्शिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामोहिक प्रयास और सामोहिक इच्छा शक्ती है कि आज भारत 141 करोर वैक्शिन डोज के अभुत पुर्व और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वैस्क जनसंक्या मैं से 61% से जादा जनसंक्या को वैक्शिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वैस्क जनसंक्या मैं से लगभग 90% लोगों को वैक्शिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारतवासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्शिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टुरिजम की दुरस्टी से महत्वपुन राज्य जैसे गोवा उत्त्राखन हिमाचल जैसे राज्यों ने शत्प्रतिशत सिंगल डोज वैक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाओं में जब शत्प्रतिशत वैक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोश होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिट्मेंट का और देश के सामान्य मानुवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विस्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डी ने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई सुरू से ही वैज्ञानिक सिद्धान्तों वैज्ञानिक परामर्ष और वैज्ञानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देश वासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही है लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्गता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासीयों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी वैज्यानिक सुजाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाए पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को मर्मिलिटी किसे ग्रस्त है उन्हें कब वैक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्थितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए हैं भारत ने अपनी स्थिती परिस्थिती के अनुसार भारत के वेग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही हैं विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग हैं भारत के वेग्यानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वेक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वेग्यानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभवों को देखते भी आज कुछ निर्णे लिए गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी है क्रिस्पस का तेओहार भी है तो मुझे लगा कि इस निर्णे को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों पंदरा साल से अठारा साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वेक्सिनेशन प्रारब होगा दोहजार बाइस में तीन जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी ये फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन के द्रस्टी से सरकार ने निर्ण लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोज भी प्रारंब की जाए इसकी शुरुवात 2022 में दस जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य है इसको ध्यान में रखते हुए साथ वर्से उपर की आयूचे को मर्बिडिटी वाले नागरीकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्सिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियो मेरा एक आगरह है कि अफ़ा भ्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देशवास्यों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद गंतंत्र न्यूस की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को ओन करें करेंगे